आप अभी तक अपने Android फोन के अंदर Android 9 तक का वर्जन ही यूज कर रहे थे बट गाइस अब बहुत जल्द ही आपको Android 10 का वर्जन भी अपने फोन के अंदर देखने को मिले वाला है जो की Android क्यों के नाम से आने वाला है इस बार जो नए वर्जन आने वाला है इसका नाम याँ पर Android 10 ही होने वाला है गाइस Android 10 के अंदर आपको काफी कमाल के फीचर देखने को मिले वाले है जो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाले है सो स्टों को सुरू से लेकर अहरे तक सार्दिया अगर आप जाना चाते हो कि Android 10 के अंदर आपको कौन-कौन से फीचर देखने को मिले वाले है जो सबसे पहला फीचर है जो Android 10 के अंदर आने वाला है गाइस वो है डार्क मोड गाइस आपको डार्क मोड देखने को मिले वाला है आप अपनी मर्जी से इसको इनेबल कर सकते हैं आप चाहे तो इसको ओफ भी कर सकते हैं अगर आप रात में फोन का यूज कर रहे हैं तो यह आपके लिए काफी ज़रा benefit देने वाला है साथी में इससे आपकी बैटरी की power है वो भी बड़े हैं अगर आप उसकी परमीशन को बंद कर सकते हो और जब आप उसकी परमीशन अटोमेटिकली ही इनेबल हो जाएगी तो इससे आपकी privacy आपर बढ़ने वाली है तो इससे काफी अच्छा अपडेट है Android 10 के अदर जो next feature आने वाला है वो है sharing का option जो की पहले काफी slow होता था अब गूगल की मदद से आप किसी भी फाइल को बड़ी फास्ट उसको याँपर share कर पाऊगे Android 10 के अदर next update आने वाला है वो है themes का अब आप याँपर अपनी themes को change कर पाऊगे याँपर आप colorful themes को लगा पाऊगे याँपर आप अपने UI को भी आपर change कर पाऊगे Android 10 के अंदर जो next feature आने वाला है वो है battery indicator का अब जो आपको पहले आपकी battery के उपर percentage दिखाई देती थी कि आपकी battery कितनी बची हुई है बट आपका phone ये भी दिखाने वाला है कि आपकी battery कितने समय तक चलने वाली है यानि कि आपकी battery पांच बजे तक चलने वाली है या फिर चार बजे तक चलने वाली है अब आपको ये भी indicate हो जाएगा Android 10 के अंदर जो next feature आने वाला है वो है Wi-Fi से related जब आप पहले Wi-Fi का यूज करते थे तो आपको Wi-Fi को connect करवाने के लिए बार-बार पास्वर्ड बरना पड़ता था अब याँ पर Wi-Fi के अंदर आपको एक QR code देखने को मिलने वाला है यह feature काफी वड़ी है जिससे आप अपना password किसी को भी बताए बिना याँ पर सिरफ QR code से ही उसको scan करवाके करवास्ते हो साथी में गाइस Android 10 के इंदर जो next feature आने वाला है वो है camera selected होने वाला है अगर आप किसी third party app से कोई photo को कली करते हो तो गाइस अब आप उस photo को और बढ़िया से वाँ पर edit कर पाओगे याँ पर आप बोके mode का यूज कर सकते हो साथी में गाइस depth mode का भी याँ पर आप यूज कर पाओगे सो याँ पर photos की quality आपकी काफी जड़ा बढ़ने वाली है जो Android 10 का next feature होने वाला है गाइस वो होने वाला है याँ पर audio video format के उपर गाइस याँ पर आपको codec avi का support देखने को मिलने वाला है जिसके मदद से जो videos आपके phone के अंदर काम नहीं करती है जो high quality वाली videos है आप उनको अलग format के अंदर change करके भी पले कर पाओगे सो एक काफी अच्छा feature है अगर आपके phone के अंदर ज्यादा high quality की videos काम नहीं करती है आपको उनको कम quality के अंदर भी देख पाओगे Android 10 के अंदर जो नया feature आने वाला है वो है notification से related अगर आपके इस notification को बलोग करना चाते हूँ जो कि आपके बार बार आ रहे हैं आप उसके उपर long tap करके उसको बलोग कर पाओगे Android 10 का जो last दसमा feature है वो है foldable UI का यहांपर feature गाइस अभी आपको बहुत सारे ऐसे phone देखने को मिलने वाले है जो की fold हो जाएंगे जो Android 10 होने वाला है वो उनके अंदर भी काम करने वाला है वो उनको ऐसा design देगा ताकि वो अपने इस Android 10 के features को यहांपर यूज कर पाएं अपने foldable 4 के अदर तो एक नया UI foldable 4 के लिए special देखने को मिलने वाला है तो आज यह थे Android 10 याने Android 9 के feature अगर आप इस वीडियो के बारे में कुछ फुसर जाते हैं तो आप कमेंट कर सकते हैं वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना, कमेंट कर देना ठेक्स पूर वाचिंग